दोस्तों game of bitcoins चैनल में मैं पिछले पाँच साल से आप लोगों के लिए कंटेंट बना रहा हूँ। काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स हैं जो डिफरेंट डिफरेंट फेजेस में हमारे साथ आके जुड़े हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर आके जुड़े हैं। कुछ ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल नए हैं मार्केट में, जिनको बिल्कुल भी कोई नॉलेज नहीं है। कुछ हैं जो पुराने हैं जिनको कुछ अभी तक नॉलेज हो चुकी है। कुछ ओजीज़ हैं जो शुरुआत से चैनल के साथ जुड़े हुए हैं। तो जब भी मैं आप लोगों के लिए कोई वीडियो बनाता हूँ तो उस टाइम पे कुछ ऐसे कमेंट ज़रूर आते हैं जहाँ पर एक ऐसी एक्सपेक्टेशन होती है कि मैं स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ आपको वीडियो में करके दिखाऊँ, जैसे कि वॉलेट कहाँ पे जाना है, कैसे इंस्टॉल करना है। ये सारी ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जो हर वीडियो में रिपीट नहीं करी जा सकती। कोई भी अगर आप एयर ड्रॉप का वीडियो देख रहे हैं जहाँ पे मैं आपको स्टेप्स बता रहा हूँ, तो मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि आप लोगों को बेसिक नॉलेज जो है कि मेटामास्क कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे वॉलेट वहाँ से कॉपी करना है, कौन सी चेन सेलेक्ट करनी है, ये सब चीज़ें आपको पहले से मालूम होंगी, क्योंकि हर एक वीडियो में ये सेम चीज़ रिपीट करना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है और अननेसेसरली वीडियो जो है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा भी हो जाता है। तो आज का जो ये टॉपिक है ये स्पेसिफिकली बिगनर्स के लिए टारगेटेड है कि बिगनर्स इससे काफ़ी ज़्यादा सीख सकते हैं, अपनी नॉलेज एनहांस कर सकते हैं और साथ ही साथ जो हम लोग कुछ ऐसे हैं जो काफ़ी टाइम से मार्केट में है, काफ़ी टाइम से हमें चीज़ें समझ में आ चुकी हैं, उनके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं आज बात करूंगा वहां पर आप नए प्रोजेक्ट्स को डिस्कवर कर सकते हैं, बिल्कुल बेसिक्स सीख सकते हैं और हर एक टास्क जो आप कंप्लीट करते हैं वहाँ पे आपको पॉइंट्स मिलते हैं और वहाँ पे आपको NFTs मिलते हैं। तो जिस प्लेटफॉर्म की मैं आज बात कर रहा हूँ आपसे वो है LAYER3। काफ़ी लोगों ने इसको ऑलरेडी पहले भी ज्वाइन किया होगा, क्वेस्ट वगैरह आप कंप्लीट कर रहे होंगे, बट जिन लोगों को इसके बारे में नॉलेज नहीं है, इसमें कैसे पार्टिसिपेट करना है, कैसे आपको पॉइंट्स लेने हैं, कैसे NFTs के बारे में जानना है, कैसे NFTs कलेक्ट करने हैं, उसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और हो सकता है कि LAYER3 बहुत जल्द अपना एक टोकन भी अनाउंस करे, तो जितनी जल्दी आप इन क्वेस्ट को कंप्लीट करेंगे, जितने ज़्यादा पॉइंट्स इकट्ठे करेंगे, उतना ज़्यादा आपको यहाँ पे बेनिफिट हो सकता है। क्योंकि क्वेस्ट की अगर मैं FAQs में जाऊँ तो बिल्कुल लास्ट में यहाँ पे लिखा है will you be launching a token this week, तो उन्होंने कहा है not yet, stay tuned for more news. तो टोकन ये ज़रूर प्लान कर रहे हैं, क्योंकि अगर टोकन प्लान नहीं कर रहे होते तो यहाँ पे सीधा सीधा लिख देते कि हम कोई टोकन प्लान नहीं कर रहे। तो not yet का मतलब है कि अभी लॉन्च नहीं कर रहे, बट फ्यूचर में डेफिनेटली इनके प्लान्स हैं टोकन लॉन्च करने के। तो कैसे इसमें पार्टिसिपेट करना है जानने के लिए वीडियो पूरा एंड तक देखिए, और अगर आपने अब तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ दबा दीजिए बेल नोटिफिकेशन आइकन, ताकि एक भी इंपॉर्टेंट अर्निंग वीडियो आप लोगों का मिस ना हो। तो सबसे पहले LAYER3 में हम जाएंगे, यहाँ पे आप साइन इन पे क्लिक करेंगे, आपको अपना मेटामास्क वॉलेट या कॉइनबेस वॉलेट किसी भी वॉलेट से यहाँ पे कनेक्ट करना होगा।
ये बेसिक सा स्टेप है जो आपको पहले करना ही पड़ेगा। तो साइन करके आपका वॉलेट जो है कनेक्टेड हो जाएगा, एक डैशबोर्ड आपके साथ खुल जाएगा यहाँ पे सामने, और इस पेज पे आपको काफ़ी सारी ऐसी क्वेस्ट्स दिख रही होंगी जो आप आके इसको कंप्लीट कर सकते हैं। हर एक क्वेस्ट जो आप यहाँ पे कंप्लीट करेंगे उसके अगेंस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं XP points लिस्टेड हैं और कुछ के लिए यहाँ पे NFT भी है। तो ये क्वेस्ट अगर आप कंप्लीट करते हैं तो आपको पॉइंट्स मिलते हैं, साथ ही साथ आपको NFT भी मिलता है। तो बिल्कुल बेसिक Web3 के बारे में जानने के लिए बिगनर Quests भी हैं। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपको बिगनर क्वेस्ट यहाँ पे दिखाएगा और क्वेस्ट को कैसे कंप्लीट करना है वो भी स्टेप आप क्वेस्ट पे क्लिक करके जान सकते हैं। तो एक स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शंस के साथ यहाँ पे आपको बताएगा कि कैसे आपको क्या करना है, कहाँ जाना है, क्या एक्शन लेना है, और जब आप वो कंप्लीट कर लेंगे तो आपको उसके पॉइंट्स मिलेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे सीख भी जाएंगे और काफ़ी सारे नए प्रोजेक्ट्स जो हैं वो यहाँ पे लॉन्च होते हैं, उनकी भी क्वेस्ट यहाँ पर आती हैं। जैसे रिसेंटली कल यहाँ पे बेस लॉन्च हुआ है तो यहाँ पे इंट्रो टू बेस भी यहाँ पर आ गया है। तो यहाँ पे ट्यूटोरियल्स आ गए हैं ऑलरेडी। तो जो लोग बेस के बारे में जानना चाहते हैं इस क्वेस्ट को आगे कंप्लीट कर सकते हैं। कंप्लीट करते ही आपको यहाँ पे पॉइंट्स भी मिल जाएंगे और आप सीख भी जाएंगे। तो क्वेस्ट करने के लिए किसी भी क्वेस्ट पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे लॉन्च विद LAYER3 आप बिगिन करेंगे। यहाँ पर आपको स्टेप्स दिखाएगा कि आपको क्या-क्या यहाँ पे करना है। तो जो आप ऑलरेडी कर चुके हैं वहाँ पे आके टिक मार्क हो जाएगा और फाइनली जब आप सारे स्टेप्स कर लेंगे तो यहाँ पे कंप्लीटेड आ जाएगा और आपको वो पॉइंट्स मिल जाएंगे और अगर NFT होगा तो NFT मिल जाएगा। तो एक ऐसी क्वेस्ट पे चलते हैं जो हम अभी कंप्लीट करेंगे, जो मैंने कंप्लीट ऑलरेडी नहीं करी हुई है। तो वो बेस के बारे में ही करते हैं यहाँ पे। तो मैंने इंट्रो टू बेस है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये है इस क्वेस्ट के स्टेप्स। छः स्टेप्स हैं यहाँ पे। सबसे पहला है इंट्रोडक्शन टू बेस, तो आपको क्लिक करना है यहाँ पे बिगिन पे। तो यहाँ पर बेस के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, जो भी क्वेस्ट है उसके कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होगी। तो आप इसको अगर आप पढ़ेंगे तो बेस के बारे में आपको सब कुछ यहाँ पर समझ में आ जाएगा। इसको कंप्लीट करने के लिए बेसिकली आप यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। ऐसे करके आपके सामने स्लाइड्स आएंगे, आप इनको पढ़ते रहेंगे। उसके बाद कुछ एक्शंस आएंगे जो आपको कंप्लीट करने होंगे। तो बेसिकली आपको कंटिन्यू पे क्लिक करते रहना है। यहाँ पर आपने जब वो पढ़ लिया तो आपको यहाँ पे क्विज के क्वेश्चंस हैं। ये हर एक क्वेस्ट के अंदर अलग-अलग चीज़ें होंगी, बट बेस के लिए ये सब यहाँ पे स्टेप्स हैं। टाइम फॉर अ क्विज आ गया तो यहाँ पे आप कंटिन्यू करेंगे। अगर आप क्विज में गलत आंसर भी दे देते हैं तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि जब तक आप ठीक आंसर नहीं देंगे तब तक ये क्वेस्ट को कंप्लीट नहीं करेगा। इसमें कोई पेनल्टी आपकी नहीं है। तो what is base, तो यहाँ पे हम अगर इसको सिलेक्ट कर लेते हैं तो ये ग्रीन है, यानी कि ये ठीक आंसर है। इसको कर देंगे कंटिन्यू। सेकंड क्वेश्चन है बेस के की फीचर्स क्या हैं, तो हम यहाँ पे करेंगे ऑल ऑफ द अबव, ये भी ठीक है। इसको कंटिन्यू करेंगे। ट्रू और फॉल्स है तो इसको हम यहाँ पे कर देंगे ट्रू और ये भी ठीक है। तो ये आपने क्वेस्ट का एक टास्क कंप्लीट कर लिया। अब जो नेक्स्ट स्टेप है यहाँ पे कह रहे हैं गेट गोरिली ई टी एच, और यहाँ पे आपको दिखा रहा है कि कहाँ पे आपको क्लिक करना है और कहाँ से आपको गोरिली ई टी एच जो है अपने वॉलेट में लेके आने हैं। तो आप यहाँ पे लिंक पे क्लिक कर सकते हैं, यहाँ पे जा सकते हैं गोरिली फॉसेट। ये मैं कई बार वीडियोस में आपके साथ कवर कर चुका हूँ। तो इससे आप आके अपने वॉलेट में जो भी आपका मेटामास्क कनेक्टेड है उसमें आके आप अपना ई टी एच यहाँ पे रिक्वेस्ट कर लेंगे। बट अगर आपने ऑलरेडी किया हुआ है तो बार बार आपको करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो एग्जिस्टिंग एक्शंस जो आपने जब से वॉलेट क्रिएट किया है जो भी एक्शन किए होंगे वो ऑलरेडी यहाँ पे अकाउंट में ले लेगा। तो क्योंकि ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं तो मैं बस यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करूँगा और अगर आपके पास यहाँ पे ये स्टेप आपका कंप्लीट होगा तो वो आपको नेक्स्ट स्टेप पे ले जाएगा। अब ब्रिज टू बेस करना है, ये मैंने कल के वीडियो में आपको करके दिखाया है क्योंकि हम ऑलरेडी कर चुके हैं तो हमें दोबारा से करने की ज़रूरत नहीं है। हम यहाँ पे बस वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे और ये चेक करके आपके वॉलेट में इसको कंप्लीट कर देगा। सेम चीज़ यहाँ पे जैसे मैंने आपको कल वीडियो में दिखाई थी कि आपको बेस का एनएफटी मिंट करना है, होपफुली आपने मिंट कर लिया होगा, नहीं किया तो यहीं पे आपके लिंक है, मिंट करेंगे एनएफटी, यहाँ पे वेरीफाई करेंगे, अगर आपके वॉलेट में एनएफटी होगा तो आपका यहाँ पर ये कंप्लीट हो जाएगा। फाइनल स्टेप है शेयर करना है इस क्वेस्ट को, ट्वीट करना है, बट इसको आप स्किप कर सकते हैं, इसके यहाँ पे स्किप कर देंगे तो आपकी ये क्वेस्ट कंप्लीट हो गई और यहाँ पर आपको कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट्स मिल गए और अब आप नेक्स्ट Quests को आके कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इंट्रो टू कॉइन बेस ये कंप्लीट हो गई और यहाँ पे कंप्लीटेड आके मार्क हो गया। तो इस हिसाब से बाकी जितने भी क्वेस्ट हैं आप कर सकते हैं। आप अगर आपने ऑलरेडी एक्शंस लिए होंगे तो बस आपको वहाँ पे वेरीफाई करते रहना है और आपके वो टेकन इनटू अकाउंट हो जाएंगे वो एक्शंस और आपको ऑटोमेटिकली पॉइंट्स मिल जाएंगे। इसके अलावा अचीवमेंट टैब्स में आप जाके देख सकते हैं कि आपको क्या-क्या यहाँ पे अचीवमेंट्स करने पर आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स यहाँ पे मिलते हैं और साथ ही साथ कुछ NFTs वगैरह भी आपको मिलते हैं, तो सब आप यहाँ पे आके ट्रैक कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे लीडर बोर्ड है जो आपको दिखाएगा कि आपकी क्या रैंक है और बाकी लोगों की यहाँ पे क्या रैंक चल रही है। तो बहुत इजी सा इंटरफेस है, बेसिकली क्वेस्ट कंप्लीट करते रहना है आपको और साथ ही साथ आप यहाँ पे सीखते भी रहेंगे और आपको नए प्रोजेक्ट्स की भी यहाँ पे इंट्रोडक्शन होती रहेगी। कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स जो अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं और जो रिसेंटली लॉन्च हुए हैं उनका भी आपको यहाँ पे नॉलेज मिलता रहेगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ इससे आपको हेल्प होगी। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.